इन सब के बीच जनता का क्या सोचना है, प्रत्याशियों को लेकर क्या सोच रही है यहाँ की जनता, ये जानने के लिए दिखाते हैं आपको हमारी ये Special Ground Report.
Tonk Sawai Madhopur दो जिलों की आठ विधानसभा सीटों को जोड़कर बनी Tonk सवाई माधोपुर लोकसभा सीट में इक्कीस लाख तैंतीस हजार लगभग मतदाता हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि एस सी एस टी गुर्जर अल्पसंख्यक बाहुल्य वाली ये सीट दो हज़ार नौ में जब परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई तो उसके बाद हुए दो चुनाव जो थे भाजपा ने जीते, एक चुनाव जो है कांग्रेस ने जीता। कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला और नमोनारायण के बीच पहला मुकाबला दो हज़ार नौ में हुआ था, वो कांग्रेस ने जीता था। उसके बाद दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के चुनाव sukhbir singh jaunapuria ने जीते। इस बार भाजपा ने तीसरी बार लगातार sukhbir singh jaunapuria को टिकट दिया है। वहीं कांग्रेस ने जो है इस सीट पर देवली उनियारा से विधायक harish chandra meena को चुनाव मैदान में उतारा है। महत्वपूर्ण बात यह है कि जातिगत आधार सहित बीसलपुर का पानी हो या किसान आंदोलन हो, रेल की मांग हो, ऐसे कई महत्वपूर्ण स्थानीय मुद्दे जो है इस चुनाव के अंदर नजर आएंगे। देखने वाली बात यह होगी कि दिलचस्प जो मुकाबला आगे बढ़ेगा, जैसे जैसे आगे बढ़ेगा उस तरह तस्वीर और स्पष्ट नजर आएगी। लेकिन महत्वपूर्ण बात यही है कि अब तक के जो तीन चुनाव हुए हैं उसमें से दो चुनाव पर जो है भाजपा की जीत हुई है, एक में कांग्रेस की जीत हुई है। चौथा चुनाव जो है वो महत्वपूर्ण है और सीधा ये कहा जा सकता है कि मुकाबला होगा भाजपा के sukhbir singh jaunapuria का और कांग्रेस के harish chandra meena के बीच में।
जो कायदे को नहीं माने, कानून को नहीं माने, किसी को साथ, उसके बाद मैं क्या कहूँ? फैसला जनता करेगी, जनता ने तो कर दिया। जनता के फैसले को भी स्वीकार नहीं करते। प्रजातंत्र में होता है जनता का फैसला सरमाथे पर, कुछ ही नहीं स्वीकार करते। तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूँ। जो सज्जन के बारे में आप कह रहे हैं वो जाने, जनता जाने, भगवान जाने।
आपने तो विधानसभा में सवाल भी उठाया था कि इस तरह से जो भाजपा के नेता हैं वो दुरुपयोग कर रहे हैं सरकार का सत्ता का।
मैं कभी किसी का नहीं कहूँगा। मैं ये कहता हूँ काम वही होना चाहिए जिसका प्रावधान है। नगर पालिका का चेयरमैन जो निर्वाचित चेयरमैन है वो बने। अब कोई हारा हुआ चेयरमैन आगे कहे कि मैं सभापति बनूं, बन जा, जनता ने तो नहीं बनाया।
आधे जो जिले हैं राजस्थान के वो फर्स्ट चरण में हैं, हम सेकंड चरण में हैं। तो हमारे नोटिफिकेशन एवं नॉमिनेशन की जो प्रक्रिया है वो 28 मार्च को चालू होगी। नॉमिनेशन यानी कि कैंडिडेट्स के जो नामांकन पत्र हैं वो हम 4 तारीख तक लेंगे, कलेक्ट्रेट में ही लेंगे 11 बजे से 3 बजे के बीच में। सॉरी, 5 तारीख को स्क्रूटनी होगी और 8 तारीख तक लास्ट डेट है जिसमें कि वो स्क्रूटनी के बाद कैंडिडेट विड्रॉल कर सकते हैं। 8 तारीख को हम फाइनल जो मतदान मतलब कैंडिडेट्स होंगी उसकी सूची को दे देंगे, उनको सिंबल अलॉट कर देंगे और 7 ए करके एक प्रपत्र होता है उसमें फाइनल कैंडिडेट्स की सूची को हम जारी कर देंगे। उसी के बेसिस पे मतदान होगा। मतदान 26 तारीख को होगा।
Tonk सवाई माधोपुर लोकसभा सीट का रण इक्कीस लाख तैंतीस हजार से ज्यादा मतदाताओं वाली ये वो सीट है जहां पर एक बार फिर से बीजेपी ने अपना भरोसा जताया है sukhbir singh jaunapuria को, लगातार तीसरी बार टिकट दिया है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस ने अपना विश्वास जताया है देवली उनियारा से विधायक harish meena को। इस सीट का इतिहास बताता है कि इस पर अब तक दो बार बीजेपी की जीत हुई है, एक बार कांग्रेस की जीत हुई है। इस चौथे चुनाव में क्या है जनता के मन में, हम बात करेंगे Tonk की जनता से कि आखिर वो क्या सोचती है इस सीट को लेकर, प्रत्याशियों को लेकर क्या राय है, क्या है जनता के मुद्दे। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ये वो लोग हैं जो अपनी कलम से भी लिखते हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं भी देते हैं। Tonk सवाई माधोपुर की जो सीट है, ये चौथा चुनाव है, किस दिशा में जो है जाता हुआ नजर आ रहा है आपको?
देखिए, ये तीसरा चुनाव है jaunapuria का। 2014 में सवा लाख वोटों से जीते थे, 2019 में एक लाख से कुछ वोटों से जीते थे। इस बार उनकी डगर काफ़ी ज़्यादा मजबूत नहीं है, लेकिन मोदी लहर से उनको फ़ायदा होगा। मेन मुद्दा है राम मंदिर, राम मंदिर हुए, 370 हो, इसको लेके ज़्यादा रहेगा। दूसरी बात यह है, कल जो पूर्व विधायक है निवाई के प्रशांत बैरवा ने harish meena की राह में थोड़ी सी कांटे पैदा कर दिए हैं। जो उनका भाषण था, भारत की तुलना पाकिस्तान से करिए, इस बयान को लेकर कहीं ना कहीं इनको नुकसान उठाना पड़ेगा कांग्रेस को।
जनता के अगर मुद्दों की बात की जाए तो जनता के बीच जो रेल है या ईआरसीपी है, इन मुद्दों का असर देखने को मिलेगा आपको लगता है?
देखिए, रेल का मुद्दा तो पिछले कई सालों से चल रहा है, लेकिन उसमें अभी तक कोई सफलता हासिल नहीं हुई। मुद्दा तो है, जनता भी जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ा जो मुद्दा आ रहा है वो आ रहा है मोदी। मोदी फैक्ट काम करेगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मोदी लहर इस बार भी रहेगी।
मोदी है तो मुमकिन है का नारा 2019 में मोदी ने Tonk की धरती दिया था। क्या बीजेपी में जो है मोदी का असर दिखाएगा?
बिल्कुल दिखाई देगा। रा, राष्ट्रीय नेता हमारे मोदी जी इस बार 400 पार का लक्ष्य दिया है। निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी 400 पार जाने वाली है। उसी क्रम में Tonk की जो सीट है लोकसभा की, वो भी बीजेपी हैट्रिक लगा के तीसरी बार जीतने वाली है।
अच्छा, बीजेपी में गुटबाजी भी कहीं ना कहीं नजर आती है, लोग बिखरे हुए नजर आते हैं, उसका नुकसान तो नहीं उठाना पड़ेगा बीजेपी?
ऐसा कुछ नहीं है, पूरी भारतीय जनता पार्टी एक मंच पे है और आज की तारीख में निश्चित Tonk से भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। पूरी पार्टी एकजुट है।
पार्टी एकजुट है ये कहते हैं। harish meena को उतारा, पहले नमोनारायण मीणा चुनाव लड़े, वो एक चुनाव जीते दो में से। अब आपको क्या लगता है कि harish meena कितने मजबूत प्रत्याशी हैं?
देखिए, कांग्रेस की तरफ से harish meena जी बहुत मजबूत प्रत्याशी हैं और वो पहले भी सांसद रहे हुए हैं और विधायक रहे हैं मौजूदा टाइम में। और कांग्रेस का इस बार जो है, जिस तरीके से जो चुनाव होगा, तो ये जो 15 लाख के जो रोजगार और 15 लाख खाते में 2 करोड़ का रोजगार देना महंगाई, भ्रष्टाचार और ये जो इलेक्ट्रल बॉन्ड का जो अभी मामला आया है, तो जिस तरीके से जो फर्जीवाड़ा और जो घपला मोदी सरकार ने किया है, जो आज तक के इतिहास में सबसे बड़ा घपला मानते हैं कि जो किया है वो मोदी सरकार ने किया है, तो इस हिसाब से जनता परेशान है उनकी महंगाई से, उनके भाषणों से, उनके झूठे वादों से। इसलिए harish meena जी का इस बार हम कंफर्म है कि वो यहाँ से Tonk से जीत होगी।
दो बार sukhbir singh jaunapuria 1 लाख वोटों से ज्यादा जीते हैं। सचिन पायलट ने आखिरी चुनाव, क्योंकि सचिन पायलट Tonk से चुनाव लड़ते हैं, दो बार जीते हैं। सचिन पायलट का प्रभाव क्या Tonk सवाई माधोपुर लोकसभा सीट पर पड़ेगा और harish meena की नैया पार लगा पाएंगे? harish meena की नैया सचिन पायलट?
बिल्कुल, हमारे नेता सचिन पायलट जी हंड्रेड परसेंटली अब की बार ये लोकसभा सीट जो निकल नहीं पा रही है, पहली बार ये लोकसभा सीट निकलेगी और बहुत ही ज़्यादा मतों के अंतराल से निकलेगी। सचिन पायलट जी और हमारे नेशनल नेतृत्व में harish meena जी पर विश्वास जताया है, बिल्कुल ये जीतेंगे। दस साल के सांसद हमारे jaunapuria जी, उनके पास Tonk और सवाई माधोपुर में विकास गिनाने के लिए एक भी पॉइंट नहीं है। Tonk की जनता तब से आज़ादी के बाद से ट्रेन की मांग कर रही है। jaunapuria जी ने दो बार, पिछली बार भी इन्होंने Tonk शहर में होर्डिंग लगवाए थे, इस बार भी अभी भी जब केंद्र का बजट आया कि Tonk को रेल मिल गई है, पास हो गई है, झूठे जुमले इनके पास हैं, कोई इनके पास योजना नहीं है, युवाओं के लिए रोजगार नहीं है, ये खाली धोखे वादे करते हैं, झूठे वादे करते हैं, विकास के नाम पे कुछ नहीं करते। इस बार भी इनकी बीजेपी में बिखराव है, कोई सांसद किधर भाग रहा है, इनके विधायक किधर भाग रहे हैं, जिला अध्यक्ष जी किधर भाग रहे हैं, कोई वो नहीं है। इस बार harish meena जी, ये इतिहास आज याद रखिएगा, छब्बीस तारीख को जब
वो कौन सी बातें आपके जहन में आती है कि भाई harish meena चुनाव जीत जाएंगे? दो चुनाव तो ऐसे लगे नहीं कि जो है भले ही चाहे अल्पसंख्यक कप्तान अजरुद्दीन चुनाव लड़े हो, चाहे, अ, नमोनारायण मीणा लड़े हो, लेकिन अब क्या लगता है आपको, ऐसा क्या हो जाएगा?
देखिए, दस साल से मोदी सरकार है, दस साल में इन्होंने युवाओं के साथ धोखा किया है, किसानों के साथ धोखा किया है। पंद्रह लाख रुपए जो खाते में ये डालने की बात करते थे वो नहीं मिले। युवाओं के साथ दो करोड़ रोजगार साल के देने की बात थी, दो करोड़ तो छोड़िए दस लाख रोजगार भी इन्होंने नहीं दिए। खाली इनके पास एक ही मुद्दा है, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम। Tonk सवाई माधोपुर की जनता अब समझ चुकी है कि इनके पास झूठे वादों के अलावा कुछ भी नहीं है, इसलिए harish meena जी बड़े अच्छे वोटों से जीतकर Tonk सवाई माधोपुर के साथ।
आप एक बड़ा अच्छा गाना गाते हैं वतन के नाम पे, तो वोट जनता ज्यादा से ज्यादा वोट डाले उसके लिए क्या गाएंगे?
कांग्रेस के लिए, कांग्रेस को वोट डाले। एक बहुत शानदार सॉन्ग है, वतन के नाम के लिए, गरीब अवाम के लिए, ये वक्त की आवाज है कि कांग्रेस को वोट दो, ये वक्त की पुकार है कि कांग्रेस को वोट दो।
और बताइए,
आपको क्या लगता है युवा मतदाता कहाँ जा रहा है इस बार?
पूरे भारत का युवा मतदाता कांग्रेस की तरफ वोट डालेगा। देखिए साहब, झूठ ज्यादा दिन नहीं चलती। कब तक राज करेंगे आप? कब तक? 5 साल, 10 साल, 20 साल, अंत तो एक दिन होना ही है झूठ का, और होएगा भी। बची बात हरिश्चंद्र मीणा क्यों जीत रहे हैं? आप देवली उनियारा में जाके विकास तो देखिए। जौनपुरिया जी ने क्या करा? अवैध बजरी है, झूठ सच, गाड़ियां लेके two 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 करना। harish meena 40 साल से अपनी गाड़ी टू टू है उनके पास, लेकिन उन्होंने गुरूर घमंड नहीं है। जमीनी स्तर के आदमी हरिश्चंद्र मीणा, उन्होंने काम करके दिखाया देवली उनियारा में। दोबारा उन्होंने वहां की जनता ने वापस एमएलए बनाया है। हमें यकीन है कि Tonk सवाई माधोपुर से harish meena जीतेंगे, जौनपुरिया जी का भ्रम खत्म होगा। ये भारतीय जनता पार्टी में जो आपस के अंदर खराबी चल रही है, ये खुद ही हरा देंगे, जरूरत ही नहीं है किसी को हराने की, ये खुद एक दूसरे को हराने के लिए बैठे हुए हैं। harish meena जी जीतेंगे।
राम मंदिर, ईआरसीपी, बीजेपी के पास में भजन लाल चेहरा है, कांग्रेस में बिखराव की बात होती है, लेकिन क्या Tonk में बीजेपी जो है राम मंदिर के सहारे आगे बढ़ेगी, ईआरसीपी के सहारे आगे बढ़ेगी?
देखिए, Tonk में भी आपको देखा होगा जब राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था तब कितनी संख्या के अंदर लोगों ने अपने अपने घरों पर ध्वज लगाए थे और अपना कार्यक्रम आगे बढ़ाया था। तो राम मंदिर और ईआरसीपी इन दोनों से जनता को बहुत फायदा मिला है और झूठे वादे जो करते थे ना, उनका तोड़ किया है। मोदी जी ने जो कहा है वो किया है। राम मंदिर की डेट बताई थी उन्होंने, उसी दिन उन्होंने उद्घाटन किया है। और भजन लाल सरकार ने भी यही कहा है कि हम जो डेट उद्घाटन की बता रहे हैं और जो, अ, शिलान्यास करेंगे वो दोनों हम ही करेंगे, दूसरी गवर्नमेंट नहीं करेगी। तो ये कार्य हमारे भजन लाल जी के और मोदी जी के कंटिन्यू कर रहे हैं और वादा निभाया है और उसी तरीके से वादा निभाते रहेंगे।
सचिन पायलट कितने सक्रिय नजर आएंगे, क्योंकि आप पायलट के करीब भी हैं, क्या पायलट का सहारा है harish meena को या नहीं है? क्योंकि मानेसर में तो जो है पायलट को harish meena का सहारा था।
नहीं, नहीं, निश्चित रूप से सचिन पायलट जी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और अभी वो राजस्थान के चुनाव के साथ साथ अभी छत्तीसगढ़ के प्रदेश प्रभारी भी हैं। इसके अलावा अन्य देश, अन्य जो राज्य हैं, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, मतलब भारत का चाहे केरल हो, कहीं पे भी हो, पायलट साहब की जो <clears throat> हर जगह वो पार्टी के लिए प्रचार करने जा रहे हैं और निश्चित रूप से Tonk में पायलट साहब के, अ, भरोसे पे ही हरीश जी मीणा आए हैं और हम सब पायलट साहब की टीम या पूरे जिले के जो लोग हैं कांग्रेसी सब एकजुट है पायलट साहब के नाम से। और ये सीट जो पिछले 10 सालों से जो बीजेपी के खाते में थी, इस बार निश्चित रूप से लाखों मतों से कांग्रेस पार्टी यहाँ पे विजयी होगी। और पायलट साहब यहीं ही नहीं बल्कि अन्य सीटों पे भी, जैसे अभी पिछले कल ही वो जयपुर ग्रामीण में, दौसा में, हर जगह थे, तो वो पूरे राजस्थान के साथ साथ पूरे देश में प्रचार करेंगे।
आपको क्या लगता है कि sukhbir singh jaunapuria हैट्रिक करेंगे या फिर सचिन पायलट harish meena की पार लगा देंगे?
जहाँ तक आपको बता दूं कि sukhbir singh jaunapuria को भाजपा ने तीसरी बार चुनाव मैदान में उतारा है। उनका पहला कार्यकाल देखा जाए तो लोग उनके भाई आडंबर में इतने वो हो गए थे कि लोग उनके वो समझे कि बहुत हमारा विकास होगा, सब कुछ होगा। दूसरे कार्यकाल जब उनका ये अभी जो वर्तमान जो कार्यकाल चल रहा है इनका जो गया है, इसके अंदर से भी इन्होंने झूठे वादे किए हैं, इन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं किया जिससे पब्लिक इन पे इम्प्रेस हो, बल्कि इन्होंने ये किया है बीजेपी के अंदर तीन तीन चार चार गुट बना दिए। दूसरी बात, इन्होंने घोषणा की थी कि आदर्श ग्राम पंचायत गांव गोद लेने की, उन ग्राम पंचायतों का हाल देखो, आज एक छोटी सी ढाणी से उनका बुरा हाल है। कांटोली ग्राम पंचायत है मालपुरा विधानसभा में, जहां से ये पचास हजार वोटों से की लीड से जीते थे पिछली बार। अब ऐसा लग रहा है कि वहां से ये, अब वहां से ऐसे, ऐसा लग रहा है कि वहां से ये अब कैसे माइनस में जाएंगे, क्योंकि इन्होंने जि, जिस तरह से जिस तरह से इन्होंने पिछले विधानसभा चुनाव के अंदर निर्दलीय प्रत्याशी गोपाल गुर्जर को, को जो आर्थिक सहायता पहुंचाई थी, उसका कार्ड जाट, जाट समाज के सामने खुल चुका है।
मालपुरा में नुकसान हो सकता है।
मालपुरा में नुकसान हो सकता है। दूसरा बात, अब दूसरी बात देखें harish meena के लिए, तो harish meena एक हाईटेक आदमी है, वो ब्यूरोक्रेसी से आए हुए, उनको कोई मतलब नहीं क्या करना है, वो इधर से आते हैं उधर चले जाते हैं। अब वो आते हैं कांग्रेसी, उनको कितना पचा पाते हैं, वो जनता को कितना वो कर सक कर पाते हैं, ये देखने की बात है। वैसे टक्कर कांटे की है, टक्कर कांटे।
क्या मुद्दे नजर आ रहे हैं आपको इस चुनाव के अंदर?
देखिए, jaunapuria जी को 10 साल हो गया, ये तीसरा बार चुनाव लड़ रहे हैं। इनका लुंगड़ी के अलावा कोई विकास हो jaunapuria जी को तो बता दीजिए। रेल के उन्होंने बोला रुई पेच मैदान में कि मैं जीत जाऊंगा तो अपने निजी कोष से रेल लेके आऊंगा, क्या अभी नहीं जीते? क्यों नहीं रेल आया? रेल का एक जुमला अश्वनी जी के बजट पेश होने के बाद, जबकि रेल का जो मुद्दा होता है, फाइनेंस मिनिस्टर जब बजट पेश करता है उसमें आता है, ये जुमला दिया, क्योंकि जुमलाबाज पार्टी है बीजेपी, जुमले के अलावा कोई काम नहीं है। 15 लाख देंगे, 15 लाख नहीं है, 10 करोड़ नौकरियां देंगे, नहीं आया। तो ये भी है, राम मंदिर का मुद्दा है, क्या मेरा बच्चा नहीं पढ़ेगा, शिक्षित नहीं होगा तो क्या बीजेपी या मोदी जी नौकरी दे देंगे? क्या नहीं देंगे। पूजा करने से अगर नौकरी मिल जाए तो मैं सबसे ज्यादा पूजा करता हूँ, ब्राह्मण हूँ, सबसे ज्यादा पूजा करता हूँ, मेरे को नौकरी मिल जाना चाहिए, मेरे बच्चों को नौकरी मिल जाना चाहिए। लेकिन नहीं, ये जुमला है, ये चाह रहे हैं कि शिक्षा के अभाव हो जाए और शिक्षित लोग वर्ग नहीं हो, जिससे कि हमारा, अ, राज चले, कोई विकास नहीं है। अब तीसरी बार इनको बंद करके, जानते हैं jaunapuria जी भी कितने क्रिमिनल केस दर्ज हैं, उस आदमी को बीजेपी ने टिकट दी है, कहाँ गई बीजेपी जो बात करते जी क्रिमिनल को नहीं लाएंगे, नहीं लाएंगे, क्रिमिनल के केस दर्ज है उनके ऊपर। उसके बाद अब की बार राहुल गांधी जी ने ऐसा आदमी को भेजा है जो क्रिमिनल को पकड़ने के लिए police, A C I, S I S, अब ये तो डीजीपी भेजा है, अभी पकड़ के भेजेंगे, भेजेंगे हरियाणा।
अब फिर नहीं रहने देंगे। और रेल का मुद्दा तो है ही है, बिल्कुल जीरो है, नो विकास। लुंगड़ी के अलावा कोई विकास हो तो बता दीजिए। अब रहा कि ये यहाँ रहते हैं, ये कितने कार्य के अनुशंसा किए इन्होंने 10 साल में लोकसभा में कितने कार्य के अनुशंसा किया, कितना स्वीकृति हुई। अनुशंसा तो नेता भांगे और दे दिए, अनु स्वीकृति कितनी हुई, कितनी काम इनके आज तक हुआ है, क्या विकास हुआ है, क्या लुंगड़ी विकास है हमारे Tonk जिले का? अगर यही है तो फिर जिताना बेकार है, harish meena जी जीतेंगे।
ये कह रहे हैं कि harish meena जी जीतेंगे, विकास नहीं हुआ है। जनता क्या चाहती है, किसान क्या चाहता है अपनी सरकार?
केंद्र सरकार की जो भी योजनाएं जनता को दी गई उनमें से कोई भी योजनाएं धरातल पर नहीं उतरी। केवल जिस तरह से बताया गया कि किसानों को देखो, आम जनता को देखो, विद्यार्थियों को देखो, युवाओं को देखो, हाँ, इन्होंने केवल जुमले जुमले और जुमलों की सरकार की वजह से क्या है, प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक विद्यार्थी, प्रत्येक व्यक्ति समझ चुका है कि ये जुमलों के ऊपर चल रही है सरकार, जुमलों के ऊपर चल रही है।
जुमलों पर सरकार चल रही है, इनका कहना है। जनता जो है किस तरह मानती है?
जनता जनार्दन है, जनता माई बाप है। जनता इनके जो जुमलों वाली बात है तो बहुत हद तक मतलब जनता के पानी सिर से उतर चुका है कि 10 साल इस सरकार को देखते हुए गए, जैसे अगर कोरोना के समय की स्थिति की अगर कोई बात आती तो थाली और ताली बजाने से कोरोना थोड़ी जाता। कोई चीज़ का सॉल्यूशन हो, थर्ड ट्रायल जो की गई कोरोना में, आज उसी वैक्सीनेशन की वजह से जो साइलेंट अटैक हो रहे हैं, जो साइलेंट अटैक में इंसान मर रहा, तो इंसान तक की मौत का ये लोग सौदा जहाँ तक कर लेते हैं, तो जनता कैसे विश्वास करेगी कि इन लोगों को वोट दे।
Tonk सवाई माधोपुर में आपको क्या उम्मीद है?
Tonk सवाई माधोपुर में हमें विकास की उम्मीद है, जैसा कि पिछली बार हुआ। पिछली बार डबल इंजन की सरकार नहीं थी तो विकास नहीं हो पाया। पिछली बार जब हमारे सांसद महोदय ने भरे मंच से बोला था कि रेल, जो हमारे बड़े भाई बता रहे थे अभी मुद्दे, काफ़ी सारे मुद्दे बताए उन्होंने, राम मंदिर का मुद्दा बता रहे हैं, वहाँ शिक्षा का अभाव बता रहे हैं। शायद इनको पता नहीं होगा कि जब से भाजपा की सरकार आई है शिक्षा में काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ है, इनको नौकरी अच्छी है। तो पिछले सत्तर साल में जब कांग्रेस ने राज किया तो सत्तर साल में क्या ये I S, I P S, R A S ही बने हुए थे क्या? इनको आज भाजपा की सरकार
क्या sukhbir singh jaunapuria हैट्रिक मारेंगे?
हाँ, हंड्रेड परसेंट हैट्रिक मारेंगे। उनके विकास को देखते हुए वो इस बार भी भारी मतों से, पिछली बार से ज्यादा मतों से जीत कर आएंगे यहाँ पे।
Tonk की जनता जो है क्या सोचती है?
Tonk की जनता विकास के बारे में सोचती है। Tonk की जनता मोदी जी के बिल्कुल साथ है। मोदी जी ने जैसा कहा है कि इस बार 400 पार, तो Tonk की जनता उनको ये सीट जीत के और 400 में काउंट कराएगी।
मोदी जो कहते हैं वो हो जाता है, बीजेपी के लोग मानते हैं। वाकई मोदी जो है 400 पार लगा देंगे इस बार?
बिल्कुल, मोदी जी की जो योजनाएं हैं, गरीबों तक, गरीब कल्याणी योजना है, जैसे अपने अभी प्रधानमंत्री आवास योजना है और घर घर नल से जल है, सबको मिला के अगर अपन देखें, इस प्रकार की अनेकों योजनाएं चलाई है गवर्नमेंट मोदी जी ने, तो उसको देखते हुए मोदी सरकार फिर रिपीट होगी और 370 का लक्ष्य लेके 400 पार की मोदी सरकार बनेगी 100%।
क्या बीजेपी में दूरियां मिट गई है और सब एक साथ एक सूत्र में मिलकर जो है इस बार चुनाव लड़ेंगे?
बिल्कुल, बीजेपी में पूरी दूरियां मिट चुकी है। जैसा ये कल बहुत अच्छी मीटिंग हुई, कार्यकर्ताओं का लवाजमा वहां था, उसको देखते हुए बीजेपी भारी मतों से जीतेगी। और जब से ये लोकसभा बनी है तब से बीजेपी भारी पड़ी है, क्योंकि इन्होंने बेईमानी से 2009 के चुनाव में इन्होंने जीत लिया था, उसके बाद लगातार बीजेपी इस सीट को जीत रही है और इस बार भी सुखबीर सिंह जी जौनापुरिया हैट्रिक मारेंगे।
सीट का इतिहास बताता है कि यहाँ पर जो है दो बार बीजेपी की जीत हुई है, एक बार कांग्रेस की जीत हुई है। क्या उम्मीद कर रहे हैं इस बार इक्कीस लाख तैंतीस हजार से ज्यादा मतदाता हैं, किस तरह की उम्मीद कर रहे हैं, दोनों प्रत्याशी में कौन भारी नजर आ रहा है?
इतिहास पे आपको नहीं जाना है। अब वर्तमान भी बीजेपी है, भविष्य भी बीजेपी है और उसके बाद भी हमेशा बीजेपी रहेगी। ये दौर गया कि अब एक बार कांग्रेस बीजेपी चलती रहेगी। ये जो चुनाव है ये आम चुनाव नहीं है, नालियां बनाने का चुनाव नहीं है, ये देश की दिशा तय करने का चुनाव है। ये देश किस दिशा पे चलेगा ये उस चुनाव, ये चुनाव ये तय करेगा। ये देश तुष्टिकरण की राजनीति पे चलेगा, ये फिर राष्ट्रवाद के मुद्दे पे चलेगा। जब भाजपा पहली बार सरकार ये 2014 में सरकार में आई, उससे पहले हमारा जो प्रमुख मुद्दा था धारा 370 और राम मंदिर बनाने का, ये प्रमुख मुद्दा था। <clears throat> कांग्रेस के लोग मजाक बनाते थे, इनको लगता था नामुमकिन है, ये कभी नहीं हो सकता, लेकिन हर नामुमकिन को मुमकिन करने का नाम है नरेंद्र मोदी। उन्होंने ये सच करके दिखाया। आज धारा 370 कब्र में बैठी है और राम मंदिर, भव्य राम मंदिर बनकर तैयार है। प्रभु श्री राम का आशीर्वाद बीजेपी के साथ है और 400 जो पार की नारा बीजेपी को दिया है <clears throat> Narendra Modi ji ने, 400 जो मोतियों की माला पिरोई जाएगी उसमें एक मोती टोंक सवाई माधोपुर का होगा।
तो ये टोंक सवाई माधोपुर की वो जनता है जो कहती है कि इस बार का चुनाव जो है मुद्दे भी होंगे, रेल का मुद्दा भी होगा, बेरोजगारी भी होगा। वहीं जो है दूसरी ओर ये भी उम्मीद की जा रही है कि आखिर जो है इस चुनाव में परिणाम किस तरह आएंगे, ये तो परिणाम के बाद ही पता चलेगा। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण सवाल यही है कि क्या सचिन पायलट अपनी साख को बचा पाएंगे इस सीट पर या फिर sukhbir singh jaunapuria हैट्रिक लगा पाएंगे, देखने वाली बात ये होगी। कैमरामैन रोहित के साथ रवि स्टेलर, NDTV Tonk.